बच्चों नमस्कार। बच्चों हम लोग देख रहे हैं कक्षा 9वीं विज्ञान में महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला के अंतर्गत कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जिसके पहले के भाग में हमने देखा था बच्चों 10 प्रश्न और उनके उत्तरों को। आज हम पढ़ेंगे प्रश्न क्रमांक 11वां और आगे के प्रश्नों को। तो चलिए देखते हैं प्रश्न क्रमांक 11वां क्या है। प्रश्न 11वां है, अम्लीय व क्षारीय मूलक कैसे प्राप्त होते हैं, और इसका अथवा दिया हुआ है बच्चों, मूलांकुरों के सिरे क्या कार्य करते हैं। तो चलिए देखते हैं इसका उत्तर क्या होना चाहिए। तो प्रश्न है, एक बार आप सुनेंगे, अम्लीय व क्षारीय मूलक कैसे प्राप्त होते हैं। इसका उत्तर होगा अम्लीय मूलक अम्ल से प्राप्त होते हैं बच्चों। बहुत सिंपल सी बात है। अम्लीय मूलक कहाँ से प्राप्त होगी? अम्ल से प्राप्त होगी। अम्ल से प्राप्त होने वाले ऋणावेशित आयन है, जबकि क्षारीय मूलक क्षार से प्राप्त होने वाले धन आवेशित आयन है। इतना आपको उत्तर लिखना है। इसका अथवा जो दिया हुआ है बच्चों वो प्रश्न है, मूलांकुरों के सिरे क्या कार्य करते हैं, आपको विचार करके लिखना है। तो इसका उत्तर हमने विचार करके लिखा है, मूलांकुरों के सिरे लंबाई में वृद्धि का कार्य करते हैं। किसकी लंबाई में? पौधों वृद्धि की लंबाई में कार्य करते हैं, जबकि पौधों वृद्धि करने वाली कोशिकाओं का समूह मूलांकुरों के सिरे में होता है। ये आपको ध्यान में रखना है बच्चों, याद कर लेना है। चलिए देखते हैं प्रश्न क्रमांक 12वां और अगला प्रश्न। 12वां प्रश्न है, कोशिकाएं प्रायः छोटी होती है क्यों? कोशिकाएं प्रायः छोटी होती है क्यों? इसका अथवा दिया हुआ है, क्या होगा यदि कोशिका में केंद्रक ना हो तो। दूसरा दिया है, कोशिका की प्लाज्मा झिल्ली फट जाए। और तीसरा क्या होगा यदि जब कोशिका से गाल्जी काय को निकाल दिया जाए। तो चलिए प्रश्न देखते हैं, कोशिकाएं प्रायः छोटी होती है क्यों? तो इसका उत्तर होगा बच्चों, कोशिकाओं में विभिन्न पदार्थों जैसे पोषक पदार्थ, उत्सर्जी पदार्थ, विभिन्न गैसों आदि का आवागमन होता है, जो कि कोशिका झिल्ली की पृष्ठीय क्षेत्र में होता है। विभिन्न पदार्थों का आवागमन अल्प दूरी न्यून समय में होता है, अर्थात बहुत कम दूरी और बहुत कम समय में होता है, तो ऊर्जा का व्यय भी कम होता है। यह तभी हो सकता है जब कोशिका छोटी हो। कोशिका कैसी हो बच्चों? कोशिका छोटी हो तभी यह संभव हो पाता है। यदि कोशिका बड़ी होगी तो जैविक क्रियाओं को संपन्न करने में बहुत ज़्यादा मात्रा में पोषक द्रव्यों की आवश्यकता होगी, जरूरत होगी। आकार बढ़ने से आयतन की अपेक्षा पृष्ठीय क्षेत्रफल में कम बढ़ोतरी होगी। इस स्थिति में कोशिका के द्रव्यों के अंतर्ग्रहण के मांग पृष्ठ द्वारा पूरी नहीं हो पाएगी। फलस्वरूप जैविक क्रियाओं की गति सुस्त हो जाएगी। इसलिए बच्चों कोशिकाएं प्रायः छोटी होती है। तो इसका अथवा का उत्तर देख लेते हैं। इसका अथवा का प्रश्न क्या था, एक बार और रिपीट कर लेते हैं प्रश्न को। अथवा में दिया हुआ है, क्या होगा यदि पहला कोशिका में केंद्रक ना हो तो। इसका उत्तर होना चाहिए बच्चों, कोशिका में केंद्रक उपापचयी कार्यों का नियंत्रण, अनुवांशिक गुणों का अगली पीढ़ी में स्थानांतरण, कोशिका चक्र का नियंत्रण, केंद्रिका में RNA का संश्लेषण आदि महत्वपूर्ण कार्य करता है। और इन्हीं महत्वपूर्ण कार्यों के कारण यदि कोशिका में केंद्रक ना हो तो ये जितने भी कार्य संपन्न हो रहे हैं वो संपन्न नहीं होंगे, वो बाधित हो जाएंगे। इसलिए बच्चों हम कह सकते हैं कि कोशिका में केंद्रक का होना जरूरी है। चलिए देखते हैं दूसरा क्या पूछा था। दूसरा पूछा गया है, कोशिका की प्लाज्मा झिल्ली फट जाए। यदि कोशिका की प्लाज्मा झिल्ली फट जाएगी तो निम्न कार्य जो है संपन्न नहीं हो पाएंगे, जिसमें पहला है परासरण की क्रिया द्वारा विलायक अणुओं का आवागमन रुक जाएगा। दूसरा, सांद्रण प्रवणता के विपरीत सक्रिय अभिगमन नहीं हो पाएगी। तीसरा, कोशिका के वर्ज्य पदार्थों का निष्कासन भी नहीं हो पाएगा। तो इस तरह से तीन महत्वपूर्ण कार्य है जो प्लाज्मा झिल्ली के फटने से संपन्न नहीं हो पाएंगे। अब देखते हैं बच्चों तीसरा क्या पूछा था। तीसरा पूछा हुआ है कोशिका से गाल्जी काय को निकाल दिया जाए। यदि हम कोशिका से गाल्जी काय को निकाल दें तो इसका क्या होना चाहिए, इसका क्या उत्तर होना चाहिए। कोशिका से गाल्जी काय का काम द्रव्यों के आवागमन के पूर्व पैकेजिंग करना होता है। प्रोटीन और अन्य पदार्थों थैली जैसी संरचनाओं से अन्य अंगों तक प्रेषित किए जाते हैं। स्पष्ट है कि कोशिका से गाल्जी काय को निकाल दिया जाए तो जो ये कार्य संपन्न हो रहे हैं वो संपन्न नहीं होंगे, बल्कि बाधित हो जाएंगे, बाधित हो जाएंगे। तो ये आपको उत्तर लिखना है बच्चों, इसका सही आंसर लिखना है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है बच्चों, प्रारूपिक पादप कोशिका का चित्र बना करके निम्नलिखित अंगों को नामांकित कीजिए। नीचे दिया हुआ है कोशिका भित्ति, केंद्रक, क्लोरोप्लास्ट और रसधानी। बच्चों आपको स्क्रीन पर प्रारूपिक पादप कोशिका का चित्र दिखाई दे रहा है। आप इसे ध्यान से देखिए, समझिए और इसे अपनी कॉपी में स्पष्ट रूप से बना लीजिएगा, जिसे पढ़ने में सुविधा होगी। इसका अथवा दिया हुआ है बच्चों, प्रारूपिक जंतु कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए। तो इसका प्रारूपिक जंतु कोशिका का चित्र भी आपको हम स्क्रीन पर दिखाते हैं। चलिए, ये आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है प्रारूपिक जंतु कोशिका का नामांकित चित्र। इसका भी आपको अच्छे से अध्ययन करना है, कॉपी पर इस चित्र को बना लेना है और बनाने के बाद अच्छे से पढ़ना है, बार बार बना करके प्रैक्टिस करना है। चलिए देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है बच्चों, किसी भी कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया का ज़्यादा संख्या में होना क्यों जरूरी है? इसका अथवा दिया हुआ है, गति के तीनों समीकरण लिख करके उसमें प्रयुक्त संकेतों के अर्थ को बताइए, समझाइए। तो चलिए देखते हैं। प्रश्न है, किसी भी कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया का ज़्यादा संख्या में होना क्यों जरूरी है? तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, कोशिका के श्वसन में माइटोकॉन्ड्रिया का ज़्यादा संख्या में जरूरी होता है, अर्थात ज़्यादा संख्या में होना चाहिए, क्योंकि ये कोशिका की जैविक क्रियाओं का ऊर्जा स्रोत है और ऊर्जा स्रोत की वजह से ही इसकी संख्या ज़्यादा होनी चाहिए। अनुवांशिक द्रव्यों के होने से माइटोकॉन्ड्रिया विभाजित हो जाती है। अनुवांशिक गुण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक स्थानांतरित होते हैं। अतः किसी भी कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया का ज़्यादा संख्या में होना बहुत जरूरी होता है। ये था इसका सही उत्तर बच्चों। चलिए देखते हैं इसके अथवा का उत्तर। इस प्रश्न के अथवा में दिया हुआ था, गति के तीनों समीकरण लिख करके उसमें प्रयुक्त संकेतों के अर्थ को बताइए। तो इसका सही उत्तर होगा पहला समीकरण गति का b बराबर u plus at, S बराबर U T plus half 1/2 A T square half A T square, तीसरा है गति का तीसरा समीकरण। We square बराबर U square plus 2as, 2as, U square plus 2as। यह गति के तीन समीकरण। अब इन तीन समीकरणों में प्रश्नानुसार कि हम इनके जो अर्थ जो अक्षर आए हैं इनके संकेतों को आपको समझना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे वी मतलब हो गया अंतिम वेग। क्या हो गया बच्चों? वी अंतिम वेग से है। यू को हम बोलेंगे यहाँ पर प्रारंभिक वेग, ए आपका त्वरण से है, एक समान त्वरण कहेंगे यहाँ पर, टी लगने वाला समय, एस वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को हमने यहाँ पर प्रदर्शित किया है, गति के समीकरण में समझाया हुआ है। चलिए देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न है बच्चों, और अर्थात 15वां प्रश्न है, थॉमसन द्वारा प्रस्तावित परमाणु डाल्टन के परमाणु से अलग कैसे है, और इसका अथवा दिया हुआ है। निम्नलिखित को उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। शुद्ध पदार्थ, संतृप्त विलयन, कोलाइड विलयन और निलंबन। तो सबसे पहले देखेंगे पहला प्रश्न, थॉमसन द्वारा प्रस्तावित परमाणु डाल्टन के परमाणु से अलग कैसे है, तो इसका उत्तर होना चाहिए थॉमसन द्वारा प्रस्तावित परमाणु डाल्टन के परमाणु से निम्नानुसार अलग है। हमने दो क्रमांक में लिया है इसको बच्चों, डाल्टन का परमाणु और थॉमसन का परमाणु। डाल्टन के परमाणु में हम देखते हैं परमाणु अविभाज्य है, जबकि थॉमसन का परमाणु मॉडल हमने देखा परमाणु विभाज्य है, ऋणावेशित कण धनावेशित बादल में दृश्य होते हैं। दूसरा परमाणु सूक्ष्मतम कण है, डाल्टन ने कहा, तब थॉमसन ने क्या कहा, परमाणु और भी सूक्ष्म ऋणावेशित कणों व धनावेशित बादल से बना हुआ है, ऐसा उन्होंने कहा था। किसने? थॉमसन ने। तो दोनों में यही भिन्नता है बच्चों, यही अंतर है डाल्टन के परमाणुवाद और थॉमसन के परमाणुवाद में। अब इसके अथवा के प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। अथवा में पूछे गए प्रश्न को मैं एक बार और रिपीट कर देता हूँ। निम्नलिखित को उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए, शुद्ध पदार्थ, संतृप्त विलयन, कोलाइड विलयन और निलंबन। तो सबसे पहले हम देखेंगे शुद्ध पदार्थ को। तत्व अथवा यौगिक शुद्ध पदार्थ कहलाते हैं जिन्हें और सरल रूप में पृथक नहीं किया जा सकता। यह है बच्चों जैसे सोना, चांदी, तांबा, लोहा, ऑक्सीजन आदि, ये सभी तत्वों में आते हैं, जबकि यौगिक में कार्बन डाइऑक्साइड, जल आदि आते हैं। अब हम चलेंगे शुद्ध पदार्थ के बाद संतृप्त विलयन, जो प्रश्न पूछा गया है। संतृप्त विलयन में स्थिर ताप पर किसी द्रव के निश्चित आयतन में किसी ठोस की जितनी मात्रा घुल सकती है उतनी ही घुली हो, उसे उस ताप पर संतृप्त विलयन कहते हैं। क्या कहेंगे वहां पर बच्चों? संतृप्त विलयन। अब हम देखेंगे कोलाइड। कोलाइड कोई पदार्थ नहीं होते वरन किसी विलेय पदार्थ की विशेष अवस्था होती है, जबकि उसके जलीय विलयन पार्चमेंट पेपर या जंतु झिल्ली में से आसानी से विसरित नहीं होते या बहुत मंद गति से विसरित होते हैं, जैसे स्टार्च, गोंद, जिलेटिन, एल्ब्यूमिन आदि। इनकी गोंद जैसी प्रकृति होने के कारण इनको हम कहेंगे कोलाइड। क्या कहेंगे बच्चों? कोलाइड कहेंगे।
कोलाइडी विलयन में कणों का आकार बहुत छोटा होता है, अर्थात 10⁻⁴ सेंटीमीटर से 10⁻⁷ सेंटीमीटर तक होता है। किसी भी क्रिस्टलाभ को कोलाइड अवस्था में परिवर्तित किया जा सकता है। ध्यान समझिएगा, किसी भी क्रिस्टलाभ को कोलाइड अवस्था में परिवर्तित किया जा सकता है, इसको ध्यान में रखिएगा। इसके बाद कोलाइड विलयन के प्रकार हम देख लेते हैं। कोलाइड विलयन दो प्रकार के, जिसमें पहला है बच्चों द्रव स्नेही कोलाइड। द्रव स्नेही कोलाइड यह शीघ्रता से कोलाइड बनाता है, जबकि द्रव विरोधी कोलाइड दूसरा प्रकार विशेष विधियों से ही कोलाइड बनता है या बनाता है। तो इस तरह से हमने कोलाइड के दो प्रकार भी देखे। फिर हम देखते हैं निलंबन। निलंबन में विलेय के कण माध्यम में घुलते नहीं हैं, परंतु माध्यम में निलंबित रहते हैं। निलंबित कणों को आंखों से देखा जा सकता है। चाक तथा पानी का मिश्रण, जैसे उदाहरण के तौर पर हम लें, रेत तथा पानी का मिश्रण आदि निलंबन है। इसके गुण क्या होने चाहिए? निलंबित कण बड़े आकार के होते हैं और दूसरा गुण महत्वपूर्ण है, निलंबित कणों को छन्ना कागज से या छन्नी से हम उसे छान सकते हैं, अलग कर सकते हैं। ये तो था निलंबन और इस प्रश्न का उत्तर। बच्चों, इस प्रश्न के साथ ही आज का हमारा ये वीडियो भी समाप्त होता है, क्लास भी समाप्त होता है। बच्चों, यदि किसी प्रकार के डाउट हो आपको किसी भी प्रश्नों में तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो बच्चों तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। यदि आप चैनल में हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो आपसे बच्चों फिर मुलाकात होगी अगले भाग में महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।